Good morning friends, welcome back to my channel. मैं RANI आप सबको मेरे चैनल पे, मेरे घर पे बहुत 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 स्वागत करती हूँ। हैप्पी दिवाली। लेकिन दिवाली के दिन देखो वेदर की हालत क्या है। मैंने पहले ही बोला था ना, अलर्ट किया गया है, बहुत बड़ी तूफान आने वाली है, बारिश होने वाली है। अभी देखते हैं क्या होता है। सुबह से थोड़ी थोड़ी हो रही है और आसमान छा में बादल छाए हैं, जोरों की हवा चल रही है। और इधर घर में देखो मेरा बच्चा कैसे लेटा हुआ है।
ওই করে
मैंने बहुत उठाने की कोशिश की लेकिन उठ नहीं रहा है।
ওঠ।
उसके मास्टर जी आएंगे, हाँ सुबह तो कुछ नहीं है ना, तो बोला मास्टर जी आ जाए, कुछ दिन तो छुट्टी रह गई जब हम नहीं रहेंगे, तो इसलिए बोल दिया है।
ছেলে। কি হয়েছে?
देखो उठ नहीं रहा है बदमाश बच्चा। और मैं जो खाती हूँ ब्रेकफास्ट में वो नमक वाली गाजर किशमिश ये सब डाल के जीरा छौंका लगा के वो सूजी बना रही हूँ, क्योंकि वो खाने से मुझे बहुत ताकत मिलती है। और ये देखो प्रीतम के पापा बाज़ार से आ गए, क्या क्या लाए हैं। आज तो वेज खाना बनेगा हमारे घर पर, आज काली पूजा है और इस घर में पूजा होगी। ऊपर हमारे घर मालिक और मालकिन पूजा करते हैं, तो इसलिए भी, नहीं तो नहीं, नहीं भी वेज खाते तो चल जाता, लेकिन इस घर में पूजा हो रही है तो वेज खाना बनेगा। तो ये सब्ज़ी लाए हैं, चार तरह की सब्ज़ी, पालक, बैंगन, अरबी और मूली, सब मिला के एक सब्जी बनेगी। देखो खुद ही काटने बैठ गए, मैंने नहीं बोला कि काटो, लेकिन वो बैठ गए, उन्हें अच्छा लगता है। मैं ही काटने बैठी थी, फिर वो, वो बैठ गए। बोलो ठीक है, अगर करना चाहते हैं तो कर ले, और क्या। तो यह काट कूट के एकदम रेडी करके दे दिया मुझे। ये दोनों सब्जी अरबी और मूली मुझे स्टीम करना होता है, और पालक और बैंगन छौ-, छौंका लगाने के बाद डालकर नरम हो जाने के बाद ये जो है एकदम बॉयल किया गया मूली और गाजर, सॉरी मूली और अरबी मैं उसमें डाल के घोट देती हूँ, तो बनके तैयार हो जाता है प्यारा प्यारा सब्जी। ये देखो पालक और बैंगन तैयार ही है, अपने ही पानी निकला है, मैंने कुछ पानी नहीं इसमें डाला है। अब इसमें जाएगा बॉयल किया हुआ अरबी और मूली। अब इनको अच्छे से मिला दूंगी, पानी पूरा सूख जाएगा तो बनके तैयार हो जाएगा हमारा टेस्टी टेस्टी सब्जी। और क्या बनेगा, और बनेगा मूंग की दाल और चावल, और कुछ नहीं। मैंने हस्बैंड को बोल दिया। ये देखो मूर्ति, माँ की मूर्ति, काली माँ की मूर्ति आ गई और अभी ऊपर ले जाया जा रहा है ठाकुर घर में, जहाँ पूजा होगी तो वहीं पे लेकर जा रहा है, जा रहे हैं। और ऐसे ही ले जाते हैं, अ, पानी सामने से डाल डाल कर। तो चलो दाल भी तैयार मेरी। ये देखिए मूंग की दाल एकदम प्यारी प्यारी मीठी मीठी। मूंग की दाल थोड़ी मीठी लगती है ना खाने में। और थाली भी सजा लिया है, गरम गरम चावल, दाल और सब्जी। अभी खाना वाना खा के थोड़ा रेस्ट करती हूँ, फिर शाम से तो, हम्म, चलेगा मस्ती, पूजा देखना रात तक। और तो थोड़ा रेस्ट करना ज़रूरी है, तो जल्दी जल्दी खा के थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ, फिर शाम को आप लोगों से मिलती हूँ।
Happy Diwali, good evening friends. आ गई आपकी RANI आप लोगों से मिलने। ये देखिए दिवाली के दिन मैंने आज ये नई वाली साड़ी जो रह गई थी वो पहन ली और थोड़ा सा सज धज लिया, ज़्यादा कुछ नहीं। तो और क्या, ऊपर काम है, काली पूजा चल रही है और काली पूजा की भी आप सबको बहुत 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 शुभकामनाएं। चलिए अभी पूजा में जाती हूँ और आप लोगों को भी ले जाती हूँ। चलिए
तो चलिए जी आप लोगों को दिखाती हूँ माँ को कैसे सजाया गया है ठाकुर घर को। अभी तक ठाकुर घर सजने में बाकी है, माँ को सजाया गया है और लाइटिंग की गई है, सब रेडी है, सिर्फ सजाना बाकी है, जुगाड़ सब रेडी है। और क्या, अभी इस रात को पूजा होनी है ना, बहुत रात तक पूजा होगी, तो इसलिए पेट पूजा की भी तैयारी हो रही है ताकि अभी टिफ़िन में सब खा ले तो रात तक आराम से रह पाए, क्योंकि बहुत रात होगी। ऐसे ही काली पूजा रात को ही होती है ज़्यादातर, इसलिए। और ये प्रीतम मेरा शूटिंग करके दे रहा है, देखो मन हुआ आज, मैंने बोला ऐसे नहीं। और ये गरम गरम पूरी घुगनी और बूंद बूंदी, मीठा बूंदी जो होता है, मीठी बूंदी, वो तो वो होगा ब्रेकफास्ट में, अभी टिफ़िन में बोल सकते हो। और ये देखो गरम गरम पूरी तली जा रही है, इसको देखते ही खाने का मन हो जाता है ना। शाम की पूजा कर लेती हूँ, फिर जाऊँगी ऊपर ऊपर। और हाँ पटाखे भी फोड़ने हैं, मैं फोड़ूँ या ना फोड़ूँ दूर से तो देखूँगी ही ना। प्रीतम के पापा तो बहुत लाया, मैंने बोला है मुझे देना कुछ, मैं आज ज़रूर फोड़ूंगी, दिवाली है। तो चलो पूजा कर लेती हूँ घर की, फिर जाती हूँ बाहर। प्रीतम के पापा मोमबत्ती लाया घर को सजाने के लिए, तो वही लगा रही हूँ। और ज़्यादा नहीं लगाऊंगी क्योंकि बच्चे भी घूम रहे हैं और बाहर तो लगाना होगा ही नहीं, बहुत हवा चल रही है, तो घर में ही थोड़ा लगा लेती हूँ, घर को ही थोड़ा सजा लेती हूँ। और दिया बहुत अच्छा होता है देखने में, अच्छा भी लगता है, लेकिन दिए में अगर तेल डालोगे और प्रीतम इधर उधर करेगा, गिरा देगा, बहुत मुश्किल होती है। तो मैंने बोला छोड़ दो, अभी बच्चा छोटा है ना, जो सेफ्टी के लिए हो वही करना चाहिए। तो बोला मोमबत्ती ही ला दो, मोमबत्ती लगा देती हूँ, जल्दी से हो भी जाएगा। और प्रीतम अगर इधर उधर करेगा भी तो तेल तो नहीं गिरेगा, तो मुझे नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाती है। ऐसे ही अच्छा लग रहा है ना मेरा घर, बोलिए, मोमबत्ती से भी बहुत अच्छा लग रहा है ना, बोलना ज़रूर कमेंट में। ओके चलो।
तो जी मोमबत्ती लगाना हो गया मेरा घर के अंदर, बाहर नहीं, जैसे कि इतनी हवा चल रही है। प्रीतम के पापा ने एक दो दिया था वो भी बुझ गए, तो घर में ही दिया है।
अभी ये बाप बेटे देखो क्या करे, इंजल पिंजल बोलते हैं, और मुझे नहीं पता ये कौन सा सिस्टम है हमारे वहाँ पे, तो मैंने दे-, नहीं देखा, गांव में होता है शायद ऐसा कुछ। ये पाट गाछ है, पाट गाछ को बाज़ार से ख़रीद के लाए, एकदम सूखा, और इसे चलाएंगे और इंजल पिंजल इंजल पिंजल ऐसे बोलेंगे, और बहुत मज़ा आता है देखने में और ऐसा करने में। लेकिन देखो हवा चल रही है ना, तो ठीक से आग नहीं पकड़ रही है। ये जो पाट है, पाट का लकड़ी जो है, तो ठीक है चलो ये भी कर लेते हैं।
ये सब करने में बच्चे लोगों को बहुत मज़ा आता है। और प्रीतम के पापा तो आज एकदम बच्चे बन गए, और उनको साथ कौन देगा बोलो। मिमी की माँ पापा तो बहुत बिजी है, तो प्रीतम और प्रीतम मिमी को प्रीतम के पापा ही साथ दे रहे हैं पटाखे फोड़ने में, इंजल पिंजल करने में। ऐसे आग को लगाया जाता है और ऐसे घुमाते हुए इंजल पिंजल इंजल पिंजल ऐसा बोला जाता है, बस यही होता है। और सेक भी लिया जाता है इससे, पता नहीं कुछ होगा रीति रिवाज पुराने ज़माने के हैं। और घर को देखो कैसे खूबसूरती से सजाया गया है हमारे घर को। ये देखिए लाइटिंग बहुत ही खूबसूरती से किया गया है हर घर में। आप साइड में देखो, सामने देखो, हर घर को ही ऐसी खूबसूरती से सजाया गया है एकदम दुल्हन की तरह। तो जी अभी हम गरम गरम पूरी घुगनी और बूंदी का, मीठी मीठी बूंदी का मज़ा ले रहे हैं। और क्योंकि बोला ना बहुत रात तक अभी चलेगा पूजा, तो सब थोड़ा थोड़ा खा लेते हैं, फिर एनर्जी मिलेगी ना रात तक जगने की।
तो जी पूजा के बीच में से आ गई, पूजा अभी शुरू नहीं हुई है, अभी शुरू होने में बाकी है। तो सोचा इस समय को काम पे लगा लो, कुछ रील्स बना लो, तो रील्स बना लिया। अभी चलिए फिर से ऊपर।
मिमी की माँ कितनी खूबसूरती से घर को सजाए, देखो चारों तरफ दिया लगा रही है और बहुत ही अच्छा लग रहा है घर को देखने में। नीचे सीढ़ी में काम कर रहे हैं मेरा बेटा तो लगा पड़ा है, उसको कोई ऐसा काम दे दो बस देखना एकदम शिद्दत से करता है। और क्या, सचमुच बहुत अच्छा लग रहा है, माहौल बहुत ही अच्छा है, एकदम खुशनुमा पूजा पूजा माहौल। ये देखिए मिमी का माँ, मिमी की माँ भी कर रही है दिया लगाने का काम। और ये दोनों कैसे जमा हुए हैं यहाँ पर, देखना है इनको क्या हो रहा है क्या नहीं। ये तो गार्जियन है ना घर के, तो इनको तो आगे देखना है। और अभी लगा रहे हैं, डिज़ाइन कर रहे हैं, इसके बाद जब जलाया जाएगा तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा ये दिया। ये बहुत ही सचमुच डिज़ाइन बहुत ही अच्छा हो रहा है। मैंने बोला था ना प्रीतम इसलिए बैठा है, वही जलाएगा, उसे बहुत पसंद है ये सब करना, इसलिए यहीं पे बैठा था कि मुझे ही जलाना है। मिमी को भगा दिया है, जाओ तुम यहाँ से, तुम ये सब नहीं कर पाओगे, तुम छोटी हो, ऐसे बोल के <laughs> भगा दिया। और खुद देखो मोमबत्ती दिए कैसे जला रहा है। ये सब काम उसको दे दो बस, कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मिमी की माँ भी यहाँ से जा रही है, तुम ही जला दो, मैंने डिज़ाइन कर दिया, तुम ही जला दो, ये बोलकर यहाँ से जा रही है। तो मैंने भी थोड़ा साथ दे दिया प्रीतम का, क्योंकि हवा से ये बुझ रहे हैं तो कभी-कभी फिर से जलाना पड़ रहा है। और अभी लग रहा है दिवाली वाला माहौल है ना, घर में दिए मोमबत्ती जले, चारों तरफ रोशनी ही रोशनी हो और पटाखे फोड़े जाए, तब लगता है दिवाली है ना, Khushiyon BhariDiwali। और ये तो एक रात की बात है, उसके बाद तो फिर एक साल बाद इंतज़ार, एक साल का है ना। और क्या, चलो।
तो जी दिए जलाना तो हो गया, और जो असली मज़ा होता है दिवाली का वो है पटाखे फोड़ना। तो मैंने भी सोच लिया था आज मुझे भी पटाखे फोड़ने हैं, इसलिए प्रीतम को बोल दिया था आधा मेरा आधा तेरा, लेकिन कुछ दिए हैं मुझे, आधा तो देगा नहीं वो, कुछ जला लो, वही मेरे लिए बहुत अच्छा है, मतलब बहुत खुशी की बात है। मुझे सचमुच पटाखे जलाना ऐसे बहुत अच्छा, आवाज़ वाला नहीं, जो जिसमें आवाज़ होते हैं वो वाला नहीं, साउंड होते जो ऐसे लाइट होते हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, मुझे ऐसी आतिशबाजी पसंद है। और क्या, चलो बच्चों के संग थोड़ा बच्चे बन जाते हैं, कुछ पटाखे जला लेते हैं, फिर अंदर जाएंगे, क्या हो रहा है सब कुछ आप लोगों से शेयर करेंगे, ज़रूर करेंगे जी। तो आप लोग क्या पटाखे फोड़ रहे हो अभी? हाँ, इस टाइम पर बताना कमेंट करके। और क्या पटाखे ज़्यादा अच्छे नहीं है, प्रीतम के पापा ठीक ठाक ला नहीं पाए, वही जला रहे हैं, जलाने की कोशिश कर रहे हैं, जो जल रहा है जल रहा है, जो नहीं जल रहा है नहीं जल रहा है। और साइड में फेंकना, देखो साइड में फेंक रहे हैं हम, रास्ते पर नहीं। अभी फानूस जलाया जाएगा, फानूस जलाने की कोशिश कर किया जा रहा है क्योंकि फानूस में छेद है तो हो नहीं पा रहा है, फालतू में ही कोशिश किया गया। और ऐसे छत पे हम खुले जगह पर रहे और सर्दी लग गई मुझे बहुत ज़्यादा, लेकिन अगर फानूस जलता तो बहुत खुशी होती ना, ऐसे आसमान पे उठता है, बहुत अच्छा लगता है देखने में।
পাপাক্রান্ত মধু মম তন্নিসারয় চিত্তামনে পাপং হুং ফট চ তে।
तो जी पूजा कंप्लीट, अभी भोग खाने की बारी है, सबको दे दिया गया है, परोस दिया गया है। अभी मिमी की माँ और सब जो घर वाले हैं उनके सब परोस रहे हैं। और गरम गरम गोविंद भोग चावल की खिचड़ी, आलू भाजी, बैंगन भाजी, चटनी। और प्रीतम को तो बहुत ही अच्छा लगा। हाँ, पत्ता गोभी की सब्जी भी है, वो मैं बोलना भूल गई थी। और बहुत ही बहुत ही अच्छा था भोग प्रसाद। प्रसाद जैसा भी मैंने जैसे मैंने घर पे बनाओ स्वाद नहीं आएगा, लेकिन जो भोग का प्रसाद होता है उसका स्वाद अलग होता है, उसका जो मतलब क्या बोले आप, मतलब वो अलग ही लेवल का होता है, वो आप बयान नहीं कर सकते कि भोग प्रसाद ऐसा बना ऐसा बना, अच्छा ही होता है जैसा भी हो, बहुत बहुत अच्छा लगता है खाने में। चलो खाना वाना कंप्लीट करके फिर नीचे जाके आप लोगों से मिलती हूँ। चलिए जी।
तो जी रात के बज गए बारह बज के पंद्रह मिनट, बहुत रात हो चुकी है और काली पूजा में ऐसी रात होती है। आज तो बहुत टाइम पे हो गया है, नहीं तो और रात होती है। घर की पूजा है ना तो जल्दी जल्दी हो गया है अभी। और क्या, और कुछ नहीं करना, अभी रेस्ट करना है। कल मायके जाना था, अभी देखती हूँ तबीयत कैसी रहती है ना रहती है, उसके ऊपर निर्भर करता है। तो ठीक है, चलो आज का वीडियो मैं पेन करती हूँ। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट्स कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हो उन्हें बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों की सपोर्ट की सचमुच मुझे बहुत ज़रूरत है। तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से नए से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए tata tata, good night, good night.